किसना भाईया इनका पिलोग्राम तो फिट हो गया अब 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 धन्राज की पारी है धन्राज सेड धन्राज बोलो चू बोलो आपके पास एक कोठी है स्वर्क नाम की मैं उसे खरीदना चाहता हो मगर मैं उसे बेचना अब नहीं चाहता सौच लिजे मुंगे की मत दूंगा मैं फिर भी तैयार नहीं हुए ऑचाश पाटाल नहीं आपको सत्तर में आप कौम साब बोले है असे अखिर इस कोटी में ऐसा है क्या मेना पट्लाब है कि नभे ठेरिये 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 आप इतनी जीत करने तो मैं आपका दिल टोड़ू का नहीं मगर एक बात पूछूंगा मैं आप कहीं मजाग तो नहीं कर रहे हैं ना मैं मजाग नहीं करता है ठीक है ठीक है अब मेरे गर पर रुपएं लेकर आज़े हैं मैं आपको सिर्फ दस्तकत कर रहा है मैरा आद्मी 90 लाक लेकर भार खड़ा है जहां कर दर्वाजा दो कूछ एक काम कर यहां रखना मध है मैं आता हूं रखना मध है गुड मॉर्निंग ये रहे आपके कांसा और ये रहे आपके नभे लाग अन्रै लाग भाई साहँ लेकिन आपको कैसे पता चला कि मैं नभे लाग पर आगरी मान जाओंगा मुझे आदमी की आवकात का अंदादा है धनराज मैं जानता हूं कौन कहां आकर तूट सकता है यह लीजी हमारे गुज्रादी में एक कहावत है जो आदमी की बात समझ में ना आए उसके साथ कभी सौधा नहीं करना चाहिए लेकिन मुझे आपकी बात समझ में आती है इसके लिए मैं आपके साथ सौधा करूँगा क्योंकि इसमें मेरा फाइदा है एक बात मुझे बताईए आपके बाई साथ जमीन पे भाव को आस्मान तब पहुंचाना चाहते हैं क्या जी नहीं उनका पिरोग्राम थोड़ा उल्टा है वो आस्मान पे बैठे हुए कुछ लोगों को जमीन पे लाना चाहते है क्यों परने हुख़ती मैं ठाझ्या ज कर देना इभ गालती है वाक हाओ सेथी तेजि आपकी फेक्टिर में आग लगती है फेक्टिर में आग लगती है कॉन मुझा तुम माच्पेशन वह सा कहाई मिवाच्पेशन जार सेथ। जार सेथ। बटे वागलती तिया, गाली, गाली